स्वागत है आप सभी का XP Classes में, आज हम लोग पढ़ेंगे Class 12, Flamingo Book से, English Approach के अंतरगत, Chapter 3, और ये Chapter जो है, Deep Water, William Douglas का, Autobiography का एक Part है, जिसमें इन्होंने, अपने पानी के प्रती, जिनका डर था बच्पन में, उसके बारे में, और कैसे उससे ये उभर कर आए, कैसे उससे ओबर कम हो पाए, उसके बारे में इसमें बताये गया है, तो सबसे पहले थोड़ा ओथर के बारे में जान लेते हैं, मैं चेतन प्रताब एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ, XP Classes में, थोड़ा पहले ओथर के बारे में जानते हैं, बिलियम सी रगलस का जन्म, 1898, मैं मैने, यानि मिने शोटा में हुआ था, आप्टर ग्रेजुएटिंग विद अ बैचलर आफ आर्ट्स इन इंग्लिस और एकॉन्मिक्स, इंग्लिस और एकॉन्मिक्स में ग्रेजुएट करने के बाद, यानि बिये करने के बाद, बैचलर आफ आर्ट्स का मतलब तब बिये, कि इस्पेंट टू इयर्स टीचिंग हाई स्कूल इन याकिमा, और याकिमा इन्होंने याकिमा में दो बर्द हाई स्कूल में पढ़ाया, फिर इसके बाद इस काम से ये थोड़ा ठक गए, और हुने अपना केरियर जो है वो आगे बढ़ानी कोसिस की सोची, लिशे किया, लीगल केरियर, यानि बकील बनने की सोची, फर ये फ्रेंक्लिन डी रूजवेल्ट से मिले याले में, और बिकिम एन एडवाइजर एन फ्रेंड दे प्रेसिडेंट, और प्रेसिडेंट जो समय थे, उनके रूजवेल्ट, उनके एडवाइजर और मित बन गए, और ये अपने आप में लीडिंग एडवोकेट थे, जाने माने एडवोकेट थे, अग्रिनी एडवोकेट थे, इंडिविजूल राइट्स की, फिर ये 1975 में रिटार्ड हो गए, और फिर इसके बाद, अब ये जो इस्टोरी है, वो इस्टोरी ली गई है इनके आफ मैन एन माउंटेन से, ये स्टोरी इनका ओटोबाइग्राफिकल नोट जो है ये, यानि ये जो इस्टोरी है, जिसको हम लोग पढ़ ले है, डीव वा खुद का परसनल अकाउंट है, तो चलिए, अब chapter पर आते हैं, तो it had happened, ये हुगा, when I was 10 और 11 years old, कि it had happened, ये तब हुगा, when I was 10 और 11 years old, कि जब मैं 10 या 11 वर्स का था, तब ये घटना हुई, I had decided to learn to stream, कि मैंने निश्य किया तैरना सीखने का, I had decided to learn to swim, there was a pool at the YMCA in Yakima, कि YMCA in Yakima, कि Yakima मैं याकिमा एक नदी है, तो एक YMCA मैं एक पूल था, that offered exactly the opportunity, कि जो यथात रूप से ये आउशर मुझे आफर कर रहा था, परदान कर रहा था, यानि YMCA में, Yakima में YMCA के पास एक पूल था, एक सरोबर था, एक तालाब था, जो ठीक मुझे ऐसा आउसर प्रदान कर रहा था, कि मैं तैरना सीख सकूँ, The Yakima River was treacherous, अब जो Yakima नदी थी, वो treacherous थी, माने अविश्वस नहीं नदी थी, यानि विश्वास नहीं कर सकती, गहरी भी थी और साथी साथ हो सकता, जानमनों का भी खत्रा हो, मगर मक्ष पगेरा, तो treacherous नदी थी, यानि अविश्वस नहीं धोके बाज, Mother continually warned against it, और मा हमेशा लगतार warned, चेताब नहीं रेती थी, अगेंस इट, इसके प्रती हमेशा मुझी चेताया करती थी, and kept fresh in my mind, the details of each drowning in the river, और kept fresh और ताजा रखती थी, in my mind, मेरे मन में, the details of each drowning in the river, कि परते एक जो drowning होती थी, कोई वैक्ती जो डूपता था, ड्राउन होता था नदी में, उसके बारे में ये मुझी बताती रहती, तो मेरे माइड में वो चीज भरी रहती थी, माइड फ्रेस बन वाज सेप, लेकिन जो पूल था, YMCA के पास, वो पूल, शेप पूल था एक, यानि सुरक्षे था, it was only two or three feet deep at the shallow end, कि जो shallow end था, जो उथला छोड था, उस तरब ये केबल दो या तीन feet गहरा था, while it was nine feet deep at the other, जबकि ये दूसरे तरब nine feet गहरा था, the drop was gradual, और जो drop था, यानि लोगों का जो डूबना बगएरा था, वो gradual, यानि वो फिर आगए, एक माद देख, while it was nine feet deep at the other, जबकि ये दूसरे feet पर nine था, और the drop was gradual, यहाँ drop का मतलर डूबने से नहीं, यहाँ drop का मतलर गहर अब फिर ऐसे ही और गहराई बरती चली आ रही थी, I got a pair of water wings, कि मैंने एक जोड़ा water wings का लिया, यानि जल परों का लिया, and went to the pool, और मैं उस शरोबर में गया, I hated to walk, मुझे hate थी, घ्रना थी, अब ये इसका map है, YMCA का, याकिमा रिवर का, इसको आप देख लें, study कर लें, अब याकिमा रिवर जो है, is a tributary of the Columbia River in Eastern Washington, USA, USA के Eastern Washington में, कुलंबिया नदी की एक tributary नदी है ये, याकिमा रिवर, यानि सहायक नदी है, the state is named after the indigenous Yakima people, अब यहां के जो मूल नवासी है, उनकी नाम पर याकिमा जो लोग है, उनकी नाम पर इस नदी का नाम याकिमा रखा गया, तो आगे यहां author कह रहा है, I hated to walk, मुझे walk करने से थोड़ा नफरत थी, पसंद नहीं था, naked into it, इस में नंगे मुझे walk करना अच्छा नहीं था, मुझे बिलकु अच्छा नहीं लगता था, and so my skinny legs, और अपने skinny, यानि दुबले-पतले legs दिखाना, पैर दिखाना मु मैंने subdue, मैंने subdue माने होता है, दबा देना, या रोक देना, या सांत करना, तो मैंने अपने इस अभिमान को सांत किया, दबाया, और ऐसा किया, यानि मैं उसमें naked गया, मिना कपनों का, from the beginning, शुरुवास से, however, यद भी, I had an eversion to the water, when I was in it, कि प्रारम से ही पानी के अंदर होने पर मुझे पानी से घणा होती थी, from the beginning, however, यद भी, I had an eversion to the water, when I was in it, कि जब मैं पानी में होता था, तो मुझे पानी से थोड़ा घणा थी, this started when I was three or four years old, अब ये घणा कब शुरू हुई, जब मैं तीन चार वर्स का था, and father took me to the beach in California, और वीच माने होता समुद्री तट, और जब पिता जी मुझे तुक भी, मुझे ले गए थे, समुद्र तट में, कैलिफोर्निया के समुद्र तट में, जब मुझे वो ले गए थ तब ही से ये इन चार वर्स की मेरी अवस्ता थी, तब मुझे ये घणा पानी से हुई, he and I stood together in the surf, कि वह और मैं साथ साथ, together माने साथ साथ खड़े रहें in the surf, सर्फ माने होता है तकराते हुई लहरें, कि हम दोनों तकराते हुई लहरों के बीच में खड़े रहें, I hung on to him, मैं उनके उपर लद गया, hung on to him माने होता है, उनको लद गया या उनको पकड़ लिया, at तो भी, the babes knocked me down, तो भी जो babes थी, लहरें थी, यानि मैं I hung on to him, उनको पकड़े हुए था या लदा हुए था उनसे, at the babes knocked me down, तो भी लहरों ने मुझे knock me down, नॉक डाउन माने होता ह और मेरे उपर चढ़ गया, यानि swept over me, मेरे उपर से गोचर गयी है, मेरे उपर चढ़ गयी है, मेरे उपर चढ़ गयी है, I was worried in water, अब मैं पानी में दफन हो गया, यहां पानी वरीड माने होता है, दफन, यानि अब दफन होने का मतलब है, पूरा भीग जाना, my breath was gone, अब यहां पानी में पूरा भीगने का था, पानी में डू भी जाना, एक टाइट से, पानी के अंदर हो जाना, my breath was gone, मेरी स्वास जो थी, वो रुप गयी थी, गौन चली गई थी, स्वास चली गई थी, I was frightened, मैं डर गया था, father laughed, पिताजी हसे, but there was terror in my heart at the overpowering force of the babes, पिताजी अब पिताजी इस पर हस रहे थे, क्योंकि वो पिताजी के साथ था ओथर, तो पिताजी को बिसेश डर नहीं था, क्योंकि वो साथ में थी, तो आथर कहते हैं, कि ऐसा हुगा, एक लहर आई और मैं नीचे मुझे गिरा दिया, मैं पूरा पानी में डुप गया, तो मेरी में एक आनन था तरु अतंग लेकिन में थोड़ा मेरे हिरदय में एक ढर था डर था टेरर था इट ठ ओब्रवर्वर्वर फोर्च आउब दअल फेप लहरों का जो ओब्रवर पावर्वर फोर्वर इंग मने होता अतन दिक तेज कि जो बहुत तेज यानि ओवर पावरिंग फोर्स था जो बल था यानि लहरें बहुत तेज गती से थी तो उसके काण मेरे दिल में थोड़ा ये भय था इसका टेरर था अतंग था my introduction to the YMCA swimming pool revived unpleasant memories अब my introduction मेरा पर्चे to the YMCA swimming pool कि YMCA swimming pool से मेरा पर्चे revived जब मेरा इस swimming pool से पर्चे हुगा तो revived unpleasant memory तो मुझे पुना फिर से याद आ गई उन unpleasant memory की उन दुखद यादों की याद आगी मुझे and still childhood fears अब यहां author बात करें अपनी बच्वन की बात नी करें अब यह बात की बात करें जब यह चीज वो लिख रहें कि जब मैं दो तीन साल का था पिता जी साथ गया था तो लहरों ने जब मुझे दुबववया तो मेर अंदर एक भय बैठ किया क्योंकि लहरों की जो गती थी ओवर पावरिंग फोर्स से थी तो author यहां आप कहते हैं कि जब मुझे उसकी याद आती है तो थोड़ा मैं unpleasant memories यादे मेरी पुनर जीवित हो जाती है and instead और हिला देती है childish fears और जो मेरे बच्पन का जो भय था उसको ला देती ही सामने मेरी जगा देती है श्टिर्माने हिलाजना यहां अर्थ हो जाएगा लेकिन जगाने से but in a little while लेकिन थोड़ी देर में I gathered confidence लेकिन थोड़ी ही में मेरा confidence आ गया but I gather confidence कि मैंने अपने confidence से खक्टा कर लिया माने मुझे में आत्मिश्वाच आ गया I paddled with my new water wings पेडल माने होता है चलाना कि I paddled with my new water wings जो मैं नई water wings लिये था उनको पहन कर मैंने हाथ पर चलाए watching the other boys अन बच्चों को देखकर and trying to learn by apping them और उनको एप करके यानि एपिंग माने होता है नकल करना उनको नकल करके मैंने कुछ सीखनी कोशिस की कि मैं भी तेरना सीखू यान बच्चों को देखते हुए और उनकी नकल करते हुए तेरनी कोशिस की I did this two or three times on different days कि अलग अलग beginning to feel और मैं ठीक ये फील ही कर रहा था at ease निश्चेंद होकर at ease माने होता है निश्चेंद होना in the water पानी में when the misadventure happened कि जब दुरघटना हुई कि मैं ये चीज फील ही कर रहा था निश्चेंद होकर कि मैं थोड़ा तेरना सीख जाऊंगा ऐसा तो तभी एक दुरघटना I went to the pool I went to the pool when no one else was there अब बताते हैं author यहां कि दो ही तीन दिन हुए थे कि मैं फिर जब पूल में गया तो when no one else was there जब no one else else माने होता और जब कोई और वहां नहीं था the place was quiet वो जगे विलकुल सान थी यानि चारोतरब सान थी थी the water was still पानी भी सान था क्यों कोई था नहीं प tiled bottom was as white and clean as a bathtub और जो tiled bottom था यानि उस पूल का जो उस पूल के bottom में tile लगी थी तो जो tiled bottom था तली थी उसकी वो white थी और clean थी जैसे वाथ तब होता बैसी थी I was timid about going in alone अब मैं थोड़ा timid था डरा हुआ था about going in alone कि मुझे थोड़ा अंदर अकेले अंदर जाने में थोड़ा मैं डल लग रहा था मुझे so I sat on the side of the pool to wait for others so I sat इसली में बैठ किया on the side of the pool pool के side में बगल में बैठ किया to wait for others दूसरों का इंतियार करने लगा कि दूसरों का इंतियार करने के लिए में एक स्रब बैठ किया कि कोई अगर आए तो उसके साथ इसमें प्रिवेश करूँ I had not been there long when in came a big brusher of a boy कि I had not been there long कि अभी मुझे वहाँ ज्यादा देर भी नहीं हुई थी वें जब in came a big brusher of a boy कि एक big brusher, brusher माने होता हट्टा-खटा आदमी जैसा एक लड़का आया प्रोबैबली 18 years old कि संभा होता जिसके उम्र 18 years थी लगवा 18 वर्स का था जो He had thick hair on his chest कि जिसकी चाती में उसकी चाती में thick hair थे माने घने बाल थे He was a beautiful physical specimen, specimen माने होता है नमूना तो उसका एक सुन्दर सारे रिक नमूना था यानि अच्छा हट्टा-खटा था देखने में With legs and arms, dead sword, rippling muscle और उसके हाथ पर legs and arms, dead sword, जो प्रदर्सित करते हैं, rippling muscles, लहराती हुई यानि अच्छा कत-काठी का था, उसके टांग और बाजू की जो मासपीसियां थी, वो लहरा रहे थी, rippling muscles थी He held, अब वो चीखा, चिलाया, यानि जो लड़का आया है दूसरा, वो चिलाता है, चिला के कहता है, high skinny High patlou, skinny का मतलब हो गए धर, patlou, high patlou How would you like to be dugged? तुम कैसे दूबना पसंद करोगे? How would you like, तुम्हें दूबना कैसे लगए? How would you like to be dug? यानि दूबना तुम्हें कैसा लगेगा? तो with that, इसके साथ ही, इतना उसने कहा, with that माने इसके साथ ही, he picked me up, उसने मुझे उठा लिया, he picked me up, उसने मुझे उठा लिया, and tossed me into the deep end, और गहरे छोर में मुझे जाके उच्छाल कर फिक दिया, toss करना माने उच्छाल दिया, tossed me into the deep end, गहरे छोर में मुझे जाके डाल दिय यानि पानी में फिक दिया I landed in a sitting position landed माने होता उतारना जमीन में गिरना कि अब यहाँ पानी के नीचे जब वो गिरा तो sitting position में गिरा swallowed water author कहता है कि मैंने पानी निगल गया swallow कर गया and went at once to the bottom और सीगरी में तली में पहुँच गया I was frightened मैं डर गया था but not at लेकिन at माने तो भी लेकिन अभी भी not at frightened अभी भी इतना नहीं डरा था out of my wits wits माने होता है बिबेग, होश कि अभी मैं इतना नहीं लेकिन डरा था कि मैं अपने होश खो बैठ हूँ on the way down on the way यानि जब पानी से वो नीचे जा रहा था उस लड़के ने क्या किया इसको उठाया उठाके पानी फिक दिया तो कह रहा हूं sitting position में मैं नीचे गिरा पानी निगल गया और सीधी bottom में पहुँच गया मैं डर गया था लेकिन इतना नहीं डरा था कि आउट आप माई बेट सो जाओं यानि अपना होस खो बैठू on the way down जब मैं नीचे जा रहा था तो पानी के रास्ते नीचे तली में जा रहा था तो I planned मैंने ये सोचा, plan किया when my feet hit the bottom कि जब मेरे पैर bottom को hit करेंगे तो I would make a big jump तो मैं एक बड़ी jump करूँगा come to the surface surface पर आ जाऊँगा lie flat on it और फिर सतय पर flat late जाऊँगा lie माई लेट ना flat माने सम्तल and paddle to the age of the pool और paddle करूँगा हाथ पैर चलाऊँगा to the age of the pool pool के छोड तक पहुँँच जाऊँगा paddle करते लिए age माने होता है छोड़ it seemed a long way down यानि यह सोच रहा है author जब उसने फिक दिया सोच रहा है कि मैं जल्ली से तली में जाऊँगा और एक दम से एक jump लगाँगा उपर आ जाऊँगा और फिर flat हो जाऊँगा बिलकुँ सीधा और हाथ पैर चलाके उपर तक आ जाऊँगा तो it seemed a long way down अब author यहां आगे कहते हैं ऐसे लगा a long way down कि पानी की नीचे एक लंबा रास्ता मुझे महसूस हुआ अब लंबा रास्ता महसूस होने का मतलब यह नहीं है कि कोई रास्ता बना था नहीं जो उपर से तली तक के जाने का जो रास्ता है वो लंबा उसको लगा क्योंकि जिसको तैरना नहीं आता है उसको लंबा ही लगता है those 9 feet were more like 90 कि वो 9 feet की जो दूरी थी पानी की गहराई थी वो मुझे like 90 90 से ज़ादा लगी and before I touch the bottom my lungs were ready to burst burst माने होता फटना अब इसके पहले कि मैं bottom को touch करूँ bottom तक पहुंचू my lungs मेरे फेपडे were ready to burst burst कि मेरे जो फेपडे थे वो फटनी वाले थे but लेकिन when my feet hit bottom लेकिन जब मेरे पैरों ने bottom को hit किया यानि touch किया उसको छुगा तो I summoned all my strength समन माने होता आदेश करना तो मैंने अपनी पूरी सकती को आदेश के यानि पूरी सकती बटोरी सकती को आदेश करने का मतलब सकती बटोरना and made what I thought was a great spring upward and made और किया क्या किया what I thought जो मैं सोता था was a great spring upward spring माने चलांग कि उपर की तरफ मैंने एक बड़ी छलांग लगाई I imagined I would bob to the surface like a cork I imagined मैंने सोचा I would bob bob माने होता है उतराना पानी के उपर तैरना I would bob मैं उतरा आऊंगा to the surface सतह पर like a cork जैसे cork उतराने लगता है बैसे मैं उतरा आऊंगा सतह पर आ जाऊंगा instead I came up slowly इसके बजाए जो मैंने सोचा था बैसा नहीं हुआ I came up slowly मैं उपर धीरे धीरे आया I opened my eyes मैंने अपनी आखे खोली and saw nothing और मुझे कुछ नहीं दिखाए दिया but water लेकिन पानी पानी था water that पानी पानी की water that had a dirty yellow ting tinge to it tinge माने होता आभा कि ऐसा पानी जिसकी आभा पीली थी यानि पीला पीला पानी दिख रहा था मैंने कुछ नहीं देखा मुझे कुछ नहीं दिखाए दे रहा था लेकिन पानी दिखाए दे रहा था और पानी कुछ dirty यानि मेले yellow ting में था यानि पीली आभा लिए गुए था मैं ऐसे उपर पहुँचा जैसे कि मुझे ग्रेब करना हो, पकड़ना हो, कि मैं पकड़ने के लिए, एक रोब पकड़ने के लिए, जैसे मैं ऐसे उपर पहुचा जपड़ते हुए, जैसे कि मैं एक रोब पकड़ना चाहता हूँ, ग्रेब करना चाहता हूँ, and my hands clutch is only at water, ले I tried to yell, मैंने चीख नहीं कोशिस की, I tried to yell, but no sound came out, लेकिन कोई आवाज बाहर नहीं निकली, क्योंकि ये पानी के अंदर है, then my eyes and nose came out of the water, तब मेरी आखें और नाथ पानी के बाहर आई, but not my mouth, लेकिन मेरा मुह बाहर नहीं आया, आगे फिर author कहता है, I flailed at the surface of the water, कि पानी की स्थे पर मैंने flailed किया, मने अपना मैंने पूरा हाथ पैर चलाना, flailed मने होता हाथ पैर चलाना, तो मैंने हाथ पैर चलाए, swallowed, निगल गया पानी, and choked और choked हो गया, रुंद गया, और मेरा गला रुंद गया, पानी निगला और गला रुंद गया, I tried to bring my legs up, I tried, मै bring my legs up, अपने पेर उपर करनी कोशिज की, but they hung as dead weights, लेकिन वे dead weights, यानि, वे पूरी तरह dead, मृत weights, बोज की तरह, वे लटके रहे, पानी में पड़े रहे, यानि मेरे पेर हिले नहीं, they hung as dead weights, कि मृत बोज की तरह, वे पड़े रहे, paralyzed, paralyzed माने होता है, बिलकुल, संग्या शून्य, यानि कोई उसमें बोध ना होना, paralyzed माने होता है, लकवा मार जाना, तो ऐसे लगए, जैसे लकवा मार गया हो, बिलकुल शून्य हो गई, and rigid और कठोर हो गई, a great force was pulling me under, और एक great force, एक बड़ी ताकत मुझे नीचे खीच रही थी, बास pulling, पुल माने होता है, खीचना, I screamed, मैं चीखा, but only the water he heard me, लेकिन केवल पानी तक ही मेरी आवाज पहुची, यानि केवल पानी ही नहीं मुझे सुना, केवल पानी ही मुझे सुन सका, यानि आवाज बहार नहीं जा रही, I had started on the long journey back to the bottom of the pool अब ये पूरी कोसिस कर दा है, फिर कह रहा है I had started, मैं सुरू कर चुका था on the long journey back to the bottom of the pool, यानि बापस पूल की तली की यात्रा में सुरू कर चुका था, यानि बापस ही नीचे जा रहा है, अब ओतर आगे कहते हैं, I struck at the water as I went down strike माने होता प्रहार करना, यानि मारना तो I stuck, मैंने हाथ पैर चलाई, यानि दम लगाई, ताकत लगाई की author कहता है कि मैंने ताकत लगाई, I stuck नीचे जाते हुए पानी पर मैंने जोल लगाया, I stuck at the water as I went down, जैसे ही मैं नीचे गया तो मैंने पानी पर जो लगाई, expanding my strength अपनी बल को बढ़ाते हुए, as one in a, जैसे की कोई, one माने कोई एक बैक्ती, in a nightmare fall, nightmare fights, तो nightmare fights यानि जब बुरा शौपन आता है, तो अस समय हम जब शौपन में लड़ते हैं किसी से, nightmare fight में, तो an irresistible force, nightmare fights and irresistible force, फिर से समझे जड़ा, expanding my strength as one in a nightmare nightmare माने होता है, बुरा शौपन, बुरा शौपन, तो in a nightmare fights and irresistible force, irresistible माने होता है, जिसको रोका ना जा सके, अप्रती रोध, यानि वो सक्ती, एक बुरे सौपन, जब हमें कोई बुरा सौपन आता है, तो उस बुरी सक्ती से हम लड़ने के लिए, और irresistible force से लड़ने के लिए, जब हम पूरी ताकत दिखाते हैं, तो वैसी ही मैंने अपनी शक्ती बढ़ाती हुए, मैंने पानी पर जो रजमाया अपना, अब आगे देखें, I had lost all my breath, कि मेरी पूरी मेरी स्वांस चली गई थी, I had lost all my breath, कि अब मेरी स्वांस ही चली गई थी, यानि कहने का मतलब है, स्वांस फूल गई थी, my lungs acts, कि मेरे lungs जो थे वे, act हो गए थे, यानि कहने का मतलब फेपड़ों में दर्द हो रहा था, my head throbbed, और मेरा जो सिर था, वो थ्रॉप कर रहा था, धक धक कर रहा था, I was getting dizzy, मुझे dizzy आ रही थी, मारे चक्कर फील कर रहा था, I was getting dizzy, but I remembered the strategy, लेकिन author कह रहा है, तो भी मुझे एक strategy पता थी, एक नीती पता थी, योजना मेरी थी, मुझे योजना याद आई कि I would spring, मैं spring कर जाँगा, अब author यहाँ बता रहा है कि कैसे वो डूब रहा है, कैसे वो बचनी कोसेश कर रहा है, तो कह रहा है, जब ऐसा हो रहा है, मुझे चक्कर आ रहा है, मेरा सिर भारी हो रहा, यानि सिर धक-धक कर रहा, मेरे फेपड़ों में दर्द होने लगा, तो मुझे एक strategy याद आई ये, योजना याद आई, कि I would spring, कि मैं छलांग लगाँगा, from the bottom to of the pool, कि pool के bottom से, तली से मैं छलांग लगाँगा and come like a cork to the surface, और जैसे cork उपर तरनी लगता है पानी के, सरफेस में सता है, मैं बैसी मैं भी उपर आ जाऊँगा come like a cork to the surface cork की तरह सरफेस पर आ जाऊँगा I would lie flat on the water अब ये पानी के अंदर जब इसकी ऐसी हालात है, तब ये योजना है, और बना रहा, I would lie flat, I would lie flat on the water, और पानी पर मैं सीधा लेट जाऊँगा, flat लेट जाऊँगा बिल्कुल, strike out with my arms और अपने हाथों से strike out करने की कोशिस करूँगा यानि, strike out with my arms and thresh with my legs, thresh माने होता पीतना, अपने हाथ पैर मारूँगा यानि, हाथ पैर से पानी काटने की कोशिस करूँगा ऐसा ही सोचे and strike out with my arms and thresh with my legs अपने हाथ पैर से पानी को काटूगा हाथों से पानी को काटूगा और thresh with my legs और पैरों से पानी में पैर मारूँगा यानि, टांगे चलाएगा अपनी then I would get to the age of the pool and be safe और फिर कहता है तब मैं I would get to the age of the pool और तब मैं pool की age में आ जाऊँगा छोर में आ जाऊँगा, किनारे and be safe और सुरक्षत हो जाऊँगा I went down endlessly endlessly माने निरंतर अनवरत, अनंत रूपशे कि अनंत रूपशे मैं नीचे नीचे चला गया अब author कह रहा, उपर आने की तो बात छोड़ो अब मैं और नीचे चला गया अनंत रूपशे यानि जब पानी किसी को तेरना ना आता हो तो थोड़ी सी भी गहराई पानी की बहुत जादा लगती है तो वही author यहाँ कहनी को से पानी देख रहा था, dark water गहरा पानी that one could not see through इतना गहरा पानी था यानि अब पानी ऐसा लग रहा था कि वहाँ से कोई देख भी नहीं शकता था यानि कहने का मतलब कुछ आगे दिखाई भी नहीं दे सकता था बहुत ज़्यादा वो था कुछ नजर नहीं आता था अंधेरा था, dark water था that one यानि पानी जब बहुत गहरा हो जाता है तो वहाँ सफिर कुछ दिखाई नहीं देता वहीं चीज़े and then shear, shear माने मात्र, नितांत stark terror seized me और तब एक पक्का भाय एक पक्के भाय ने मुझे घेर लिया वह भाय जो कोई समझ नहीं जानता उस भाय ने मुझे घेर लिया जो कुछ समझ नहीं जानता यानि that knows no understanding जिसको कुछ समझ नहीं फिर आगे author कहता है terror that knows no control भाय जो कोई control नहीं जानता terror that no one can understand भाय जो कोई नहीं समझ सकता who has not experienced it कि उस भाय ने मुझे घेर लिया कि जिसको कोई नहीं समझ सकता यदि किसी ने वो चीज अनभव नहीं की यानि उस भाय से में घेर गया I was shrieking underwater मैं पानी के अंदर स्रीक कर रहा था चीख रहा था I was paralyzed underwater मैं पानी के अंदर पूरी तर paralyzed हो गया था Stiff बिलकुल Stiff माने कठोर Rigid with fear भर और भाय से बिलकुल कठोर हो गया था Rigid हो गया था Rigid माने होता है सक्त Stiff माने भी सक्त होता है जिसक्त हो गया था जैसे मुड़ा नहीं हो जाता हो उसी तरह हो गया था Paralized even the screams in my throat were frozen यहां तक कि जो screams थी, मेरी चीखे थी मेरे गले में वो जम गई थी यानि कहने मेरी जो चीखे निकलने वाली भी अगर हो तो वो मेरे गले में ही जम गई थी यहीं निकल नहीं पा रही थी बाहरावाज only my heart and the pounding in my head said that I was still alive and the pounding in my head और मेरे जो सिर की pounding थी, जो मेरे सिर जो धकदक कर रहा था, pound हो रहा था थोड़ा बहुत वो कर रहा था उसकी वाज़े से ही मुझे यह पता चला यानि जो pounding मान होता धमक, जो मेरे सिर में हलकी फुलकी पानी की धमक हो रही थी और मेरा हर्ट वो यह कह रहे थे, said that I was still alive कि मैं अभी भी जीवे थूँ यानि मेरे सिर की धड़कन सिर में जो धकदक हो रही थी धमक उसके काण मेरे हिर्दे काण मुझे पता चला था कि हाँ, अभी मैं जीवे थू I was still alive still माने अभी भी and then in the midst of the terror came a touch of region touch of region माने विचार आना कुछ समझ में आ जाना and then in the midst midst माने beach of the terror कि इसी भाय के बीच came a touch of region कि मुझे कुछ समझ आई एक समझ आई I just remember to jump मुझे याद आया jump करना when I hit the bottom कि जब मैंने bottom को hit किया यानि मेरे पेर जब bottom में पहुँचे तो मुझे याद आया कि jump करना है तो at last I felt the tiles under me कि मुझे अपने नीचे tiles कानभा हुआ my toes reach out as if to grab them और मेरे toes toes माने होता है पेर के जो अंगूठे होते हैं वो कि मेरे पाउँ अब यहाँ पेर तो यहाँ अंगूठे ना पहुचने का मतलब यह है कि यहाँ पेर के अंगूठे इसलिए बोला है कि ताकि वो जो पंजा होता है तो माने पंजा पंजा पहुचने का मतलब है अब यह खड़े होनी कोसिस करता है तो उस हिसाब से बता रहा है यानि जब मैं मुझे नीचे टाइल्स महसूस हुए तो मेरे पैर सतय में ऐसे पहुँचे जैसे पैर उनको पकड़नी कोशिस कर रहे हूँ यानि अब यहां यह मतलब है my toes reached out as if to grab them अब मेरे मानो मेरे पैर उन्हें पकड़ने के लिए आगे बढ़े हो टाइल्स को I jumped with everything I had कि जो कुछ मेरे पास था यानि जितनी मेरे पास पावर थी मैं jump कर गया but the jump made no difference लेकिन jump से कोई अंतर नहीं आया the water was still around me पानी अभी भी मेरे चार ओर था इस तिल माने अभी भी around मेरे चार ओर था I looked for rope look for माने होता तलास करना I looked for ropes, ladders, water wings अब मैं ये खोजने लगा पानी के अंदर ढूने इकोसिस करने लगा रसियां, सीढियां और water wings जल परे खोजने इकोसिस करने लगा nothing but water अब वहाँ कुछ नहीं था केवल पानी था nothing but water कुछ नहीं केवल पानी a mass of yellow water held me, कि a mass of yellow water उस पीले पानी की मास ने, मास माने होता है बड़ी संख्या, बड़ी मात्रा तो पीले पानी की बड़ी मात्रा ने मुझे held कर रखा था, रोक रखा था या घेर रखा था stark terror took an even deeper hold on me, कि पक्के यानि गहरे भाय ने मुझ पर एक deeper, even deeper hold मुझ पर कल लिया था, यानि एक पूरे गहरे भाय ने, मुझे सुद्ध भाय ने मुझे एक बार फिर से जकर लिया था like a great charge of electricity, जैसे की electricity का एक बड़ा चार्ज हो, मानो बिडली का कोई बड़ा चार्ज हो, I shook and trembled with fright, fright मानो होता भाय, कि सुख मैं हिल रहा था और trembled कांप रहा था with fright, भाय से, my arms would not move, मेरे हाथ नहीं चल पा रहे थे, my legs would not move, मेरे पैर भी मूब नहीं कर रहे थे, माने हाथ पैर कुछ भी हिल नहीं पा रहे, ना मैं हाथ मूब करा पा रहा था ना पैर मूब करा पा रहा था, I tried to call for help, मैंने मदद के लिए पकारने की कोशिस की, to call for mother, अपनी मम्मी को मदद के लिए पकारने की कोशिस की, nothing happened, क कुछ नहीं हुआ, कि मेरे पकारने का कोई असर नहीं हुआ, आगे कहता है, and then, और तब, strangely, बड़े अजीब रूप से, बिचतर बात थी, and then, strangely, there was light, कि प्रिकास हो गया, I was coming out, मैं उपर की ओर आ रहा था, of the awful, I was coming out of the awful yellow water, कि उस डरावने, पीले पानी से, कि मैं उपर आ आ था, at least, my eyes were, कम्सकम मेरी आखें तो, आ ही रही थी, at least, कम्सकम मेरी आखें बाहर थी, my nose was almost out to, to माने भी, और, almost माने लगबग, और मेरी नाक भी लगबग, उपर आ गई थी, then I started down a third time, अब author कहता है, अब then तब, I started down a third time, मैं तीसरी बार, नीची को चड़ पा, यानि, started down, नीची को जाने लगा, I sucked for air, I sucked for air, suck माने होता है, खीचना, I sucked for air and got water, कि मैंने हवा लेनी की कोर्सिस की, स्वांस लेनी की कोर्सिस की, लेकिन घुजगया पानी, got water, आगया पानी, the yellowish, yellowish माने होता है, पीला सा, पीले की तरह, yellowish light was going out, एक yellowish light, यानि, एक पीली रोस्नी, go out माने होता है, बुझना, जो पीली रोस्नी थी, the yellowish light was going out, वो ही बुझ रही थी, यानि, जो प्रकास हो रहा था, वो ही बुझता हुए, समझ में आया, then all efforts ceased, तब सारे प्रयास I relaxed, I relaxed, कि मैं relaxed हो गया, मुझे चेन आ गया, even my legs felt limp, निम्प माने होता है, सकती ही, यहां तक की, अब यह डूब राया नीचे की, यहां तक की, तो लेकिन अब यह दूसरे तरह कानभा हो रहा हो रहा हो, ओथर को, कह रहा है कि, I relaxed, even my legs felt limp, कि यहां तक की मेरे पैर भी limp हो and a blackness swept over my brain, और एक blackness, अंधेरा swept over my brain, एक अंधेरा मेरे दिमाग पर छा गया, swept over हो गया, it wiped out fear, इसने मेरे भाय को wipe out कर दिया, पोच दिया, हटा दिया, it wiped out terror, इसने मेरे, जो मेरे मन में आतंक था, वो हटा दिया, there was no more panic, अब कोई panic नहीं थी, घवराट नहीं हो रही थी, अब बिलकुल एक शांती थी, एक बिलकुल इस तब्जता थी, निसब्द और सबको सांथ था, quiet था, बिलकुल सांथ, peaceful बिलकुल, nothing to be afraid of, ऐसा कुछ नहीं था जिससे डरा जाए, nothing to be afraid of, this is nice, बड़ा अच्छा है, to be drowsy, drowsy होना माने नीन में होना, कि उनीना होना अब ऐसा लग रहा था कोई जवरत नहीं जब करने की, too tired to jump, इतना थक चुका था, कि अब जब करने में, कि जब नहीं कर सकता है, too tired to jump, to माने होता है, जवरत से ज़्यादा, कि जवरत से ज़्यादा थक गया था, जब करने में, यानि जब नहीं में कर सकता था, it's nice to be carried gently, और बड़ा अच्छा लग रहा था, to be carry, carry माने होता है, gently माने हलके, हलके, क्योंकि अब हलके हलके नीचे जा रहा था, डूपते हुए, तो मुझे बड़ा अच्छा लग रहा था, to float along in space, to float along in space, flat माने होता उतराना, तेरना, along in space, कि अंत्रिक्ष में तेरना, आकास में, ब अब इतना सब हो रहात है, यानि अम्रत्यू के ओथर करेब है, तो कहरा मुझे ऐसा फील हो रहा, तब क्या होता है, tender arms, कोमल हाथ, around me, मेरे चारोर, tender arms like mothers, कि अब कोई हाथ इसको अनभव होते हैं ओथर को, तो कहते हैं, tender arms like mothers, ऐसे कोमल हाथ जैसे मा के हाथ होते हैं, now I must go to sleep, अब मुझे जरूर सोना चाहिए, अब ये last का नभव हो राविल को जब डूबने ही बाला है, तो फिर क्या होते हैं, कोई बचा लेता है, किसी के हाथों का नभव होता है, फिर I crossed to oblivion, oblivion माने होता है, पूरी रूप से भूल जाना, I crossed to oblivion, यानि मैं भूल गया, सब भूल oblivion को cross कर गया, यानि बेहोस हो गया, and the curtain of life fell, और जीवन का पर्दा है, वो गिर गया, अब author अपनी आपको यहाँ, मरा हुए बताता है, कि मैं मर गया, मरने का नभव हुए, लेकि मरा नहीं, बेहोस हो गया, फिर आगे देखें ज़रा, the next, I remember, I was lying on my stomach, अब next, अब आगे ज कि उसी सरोवर के पास, उसी पूल के पास, बगल में, कि जब मुझे होस आया, तो मैं अपने आपको वहाँ पढ़ा पाया, अपने पेट केवल vomiting, उल्टी करते हुए, the chap that threw me in, was saying, और जिस लड़के ने मुझे फेका था, वो कह रहा था, क्या कह रहा था, but, वो कह रहा था, लेकिन, I was only fooling, लेकिन मैं तो किवल मजाक कर रहा था, someone said, यानि जिसने फेका था, उसने जब उसकी हालत देखी, कि यह तो दूपते दूपते बचा है, तो वो लड़का कह रहा है, कि मैं तो किवल मजाक कर रहा था, but, I was fooling, तो किसी ने का, someone said, the kid nearly died, कि यह kid, kid माने बच् nearly died, be all right now, अब सब ठीक हो, let's carry him to the locker room, चलो, हम इसे locker room तक ले चलें, अब सब लोगों उसको locker room के पास ले गए, आगे देखें, seven hours later, कि कई घंटों बाद, I walked home, मैं घर चल कर गया, I was weak, मैं कमजोर था and trembling, यानि मैं बहुत मुझे कमजोरी फील हो रही थी, और काप रहा था, I shook and cried, कि मैं सुक किया, मैं, सुक माने होता है कापना, हिलना, कि मैं सुक कर रहा था, हिल रहा था, और and cried, and cried, मैं हिला और रोया, यानि हिल भी रहा था, रो भी रहा था, when I lay on my bed, जब मैं अपने विस्तर में लेटा, I could not eat that night, कि मैं उस रात मैंने भूजन नहीं किया, I could not eat that at night, four days, a haunting fear was in my heart, four days, कई दिनों तक, a haunting fear, एक डराने वाला भाय, was in my heart, मेरे दिल में बरावर रहा, यानि मुझे बरावर मेरे हिर्दे में डर बना रहा, कुछ दिनों तक, the slightest exertion, exertion मन प्रियास, कि थोड़ा सा भी प्रियास, upset me, यानि थोड़ा से ही प्रियास में upset हो जाता थोड़ा हो जाता था, थोड़ा ही में, exertion करता है, जोड़ा लगाता था, तो बेहाल हो जाता था, making my, making me bobbly, bobbly माने होता है, हिलन डुलना, यानि एक टाइप से, वो बड़ा कमजोरी के कारण क्या होता है, पैर जब डगमगाएं लगते हैं, तो वो कहलाता है, लड़ान तो making me bobbly in the knees, तो अगर मैं थोड़ा ही से जोड़ा लगाता था, तो upset हो जाता था, यानि थोड़ा ही सा जोर मुझे upset कर देता था, दुखी कर देता था, क्योंकि में कमजोर हो गया था, और making me bobbly in the knees, और घुतनी मेरे लड़ान लगते थे, and sick to my stomach, और मेरे पेट में दर् पूल, author कहते हैं, इस घटने के बाद मैं कभी बापस पूल में नहीं गया, I feared water, मुझे पानी से डर लगता था, I avoided it, मैंने वहाँ पानी को अवोइड कर दिये, छोड़ दिया, whenever I could, whenever I could, कि जब भी मैं मुझे मतलब कहने, author यह कहने, मैं उससे बतनी का प्रेंट करता है, ज मैं बतनी की कोशिस करता था, फिर आगे author कहते हैं, a few years later, कि कुछ साल बाद, when I came to know the waters of cascades, अब cascades माने होता है, जल पर पाथ, कि author कहता है, कुछ समय बाद, कि कुछ समय बाद, उपर देखें थोड़ा, I avoided it, कि मैंने पानी को avoid किया whenever I could, जब कभी भी मुझको पानी मिला, तो मैंने उससे हट गया, मैं दूर हट गया, a few days, a few years later, कुछ बरसों बाद, when I came to know, जब मुझे जानने में आया, the waters of cascades, जल पर पाथ के पानी के बारे में, जब मुझे जानने में आया, यानि ज़रने बागेर होते हैं, उसकी बात कर रहा है, जानने में आया, तो I wanted to get into them, तो मैं वहाँ जाना चाहता था उस पानी में, यानि ज़रनों के पास जाना चाहता था, and whenever I did, जब कभी में गया, तो whether I was wading the titan or bumping river, or bathing in warm lake of the got rocks, कि अब चाहे मैं वेडिंग कर वेडिंग माने होता है, पैदल चलना, कि चाहे मैं पैदल क्रॉस कर रहा हूं, उसको पैदल चलकर पार कर रहा हूं किसको, टाइटन को, या bumping river को, या इसनान कर रहा हूं, in warm lake of the got rocks, got rocks की जो गर्म जील है, उसमें चाहे मैं इसनान कर रहा हूं, या कुछ भी मैं कर रहा आथर यहां कह रहा है, कि जब भी मैंने ऐसा किया, चाहे वह टीटन, या bumping नदी को चलकर पार करना हो, या got rocks की गर्म जील में नहाना हो, जब भी ऐसा हुआ, तो the terror that had seized me in the pool would come back, कि वो आतंक, जिस आतंक ने मेरे उपर घेरे डाला था, siege करके रखा था मुझी, in the pool, उस सर over में, YMCA server में, यानि उस pool में, तो would come back, जब भी मैं पानी में कहीं भी घुसता था, तो वो भापस, वो भय फिर से आ जाता था मेरे पास, यानि फिर से मैं डर जाता था, it would take possession of me completely, इस ने would take possession, माने अधिकार कर लेना, of me completely, इस आतंकने इस भय ने मेरे उपर पूरी तरह अ paralyzed, और मेरे पैर जो थे, वो paralyzed हो जाते थे, यानि संग्या सून हो जाते थे, I see horror, एक बरफीला भय, would grab my heart, और मेरा एक बरफीला भय मेरे हर्दे को पकड़ देता थे, यानि दिल में पूरा एक डर बैट जाता था, आगे वो कह रहा है, this handicap, ये असक्तता, इस्टेड रही, ब यानि ये कमजोरी, this handicap, stayed with me as the years rolled by, कि जैसे ही समय बीटता गया, जैसे ही बर्स बीटते गए, ये भय मुझ में बना रहा, यानि साल दासार बीटते गए और ये असमर्थता, ये handicap मुझ में बनी रही, in canoes on many lakes, fishing for landlock salmon, कि in canoes, canoe माने होता है, डौंगी, कि जब मैं डौंगी में होता था, many lakes में, लेक माने होता है, जील, fishing for landlock salmon, कि जो landlock, जमीन के अंदर जो साल्वन मचली होती, उसके सिकार में जब fishing करने के लिए हम निकलते थे, डौंगी में होते थे, तब west fishing in new ham sire, और ज तब, trot fishing on destutes and metoleus in Oregon, कि destutes and metoleus in Oregon, Oregon के metoleus और destutes में, कि जब trot को मानने जाए, trot भी एक परकार की मचली है, और fishing for salmon on the Columbia, और Columbia में salmon मानने के निकली जाते है, तब, at bumping laps in the cascades, और जर्णों में, गैस्केट के पास, जो bumping lake थी, वहाँ जब मचली मानने के लिए जाते थे, तो wherever I went, author कह रहा है, इन सब जगे, जहां कहीं मैं गया, the haunting fear, वो डराने वाला भाय, of the water, पानी का, followed me, मेरे पीछे रहा, यानि वो भाय मुझसे चिपका ही रहा, I ruined my fishing trips, कि I ruined, it ruined my fishing trips, कि जितनी मैंने fishing trips की इन इन जगेह पर, वो सब trips इस भाय ने रिवन कर दी, बेकार कर दी, deprived me of the joy of canoing, और इस भाय ने deprived कर दिया, मुझे वंचित कर दिया, me, of the joy of canoing, कि canoing माने होता है, डौंगी में जाना, यानि छोटी ना जो होती है, इसको डौंगी बोलते हैं, उसमें जाना, बोटिंग करना, और स्विमिंग करना, इन सब ज़ाय को उसने बेकार कर दिया, I used every way, I knew to overcome this fear, I used every way, मैंने प्रतेक तरीके से यूज करने कोशिस की, I knew, जो मैं जानता था, to overcome this fear, कि मैंने प्रतेक तरीका अपनाया, इस भाय से overcome होने का, पार पाने का, but it held me firmly in its grip, लेकिन ये भाय, मुझे firmly, द्रणता पूरवक अपनी grip में, अपनी पकड़ में पकड़े रहा, finally, अंत में, one October, एक October को, I decided to get an instructor, कि मैंने एक इंस्टक्टर लेने की कोशिस की, यनि इस्टक्टर माने होता है, जो सिखाय जो सिक्षक होता है, उसको लेनी की कोशिस की एंणelen to swim, और सीखने की कोशिस निश्शे किया, मैंने एक इंस्टक्टर लेने का निश्शे किया, और learn to swim और सीखने का निश्य गिया October के महिने में अंत में जब मैं भाई से परिशान हो गया फिर आगे author कहते है I went to a pool मैं pool के पास किया एक and practice five days a week कि एक हपते में मैंने पास दिन practice की an hour each day रोज एक घंटा the instructor put a belt around me instructor क्या करता था put माने रख देता था a belt around me कि मेरे चारोर एक belt बहां देता था a rope attached to the belt और एक रसी उस belt से attach होती थी went through a pulley जो pulley से होकर गुजरती थी और pulley that ran on an overhead cable और वो pulley एक overhead cable माने मेरे सिर के उपर से एक cable एक तार थी उसमें वो पुली थी तो वही से एक रसी attached थी जो मेरे सरीर से भी attached थी तो ऐसे वो मुझे बांद देता था he held on to the end of the rope कि वो रसी के छोर को पकड़े रहता था and be bent back and forth और हम आगे पीछे जाते थे back and forth माने आगे पीछे जाते थे back and forth across the pool कि पूरे पूल के आगे पीछे यानि कहने के मतला पूल को इस ओर तक पार करते थे after hour after hour घंटे वाद घंटे यानि घंटे दर घंटे day after day दिनो दिन week after week हपतो हपतो यानि ये practice बहुत समय तक चली on each trip across the pool a bit of the panic seized me a bit माने थोड़ा panic माने आतंक या भय घवरहाट कि जितने बार हम इस तरफ सो इस तरफ जाते थे pool को पार करते समय अब author यहाँ सीख रहा है वो जो instructor है वो उसको सिका रहा है वो उसके चारो रसी बान देता था उसके सरीर से पर रसी को पुली से attach कर देता था और जो पुली एक केवल से attach रहती थी यह गंटों हपतों हुआ यह यानि रोज गंटों होता था दिनो दिन हपतों हुआ फर यह और जितने बार हम जाते थे तो अब बिट ऑफ दा पैनिक सीज्ड मी तो इस घवराहट का जो छोटा सांस था वो मुझे घेरे रहता था मैसा इच टाइम दा इंस्ट्रक्टर रिलेक्ष्ट हिस होल्ड अन दा रोब प्रिते एक बार जब हम इस ओर से जाते थे तो जो इस ट्रक्टर होता हो रिलेक्स कर दे थे थे थोड़ा धील देते था छोड़ देता था अपनी पकड़ को रसी पर जो पकड़ बनाए रहता उसको ठील कर देता था था एंड आई वेंट अंडर और पानी के नीच चला ज और जब ऐसा होता था तो कुछ जो पुराना भय था वो बापस आ जाता था और माई लेक्स फ्रोज और मेरे पैर फिर से जम जाते थे आई वास थी मन्स विफोर दा टेंशन बिगिंग तो श्लैक अब इत वास थी मन्स अब यह लगबग तीन महीने हो गए थे यह लगबग में तो पुट माई फेस अंडर वाटर तब उस इंस्ट्रक्टर ने मुझे तौट किया सिखाया तूब तूट माई फेस अंडर वाटर की पानी के नीचे कैसे चेहरा चेहरा करना है एड एग्जेल और सौस बहार फखनी है एड टू रेज माई नोस और नाक को फिर बहार and inhale और फिर स्वास लेनी है फिर अंदर जाना है माने ये सब उसने फिर मुझे सिखाया I repeated the exercise hundreds of times कि author कह रहा है मैंने इस exercise को hundreds of times second बार repeat किया दोहराया bit by bit धीरे धीरे करके थोड़ा थोड़ा I said part of the panic कि I said part of the panic कि मैंने इस भय का कुछ part क्या किया said said किया माने कुछ कम किया घटाया यानि थोड़ा बहुत ये आतं कि ये डर मेरे से हटा ये घवराहट खतम हुई आगे देखें that seized me when my head went underwater और लेकिन ये घवराहट that seized me जो मुझे घेरे रहती थी when my head went underwater कि जब मेरा सिर पानी के नीचे जाता था तो ये घवराहट बरावर मुझे फिर भी गेरे रहती थी next he held me at the side of the pool कि next फिर आगे क्या हुआ he held me at the side of the pool head me kick with my legs कि he held me at the side of the pool कि मुझे पूल के side में ले गया फिर वो and फिर आगे वो कहता है कि and head me kick with my legs और मुझे मेरे पैर चलाना उसने मन सिखाया कि वो कह रहा है कि इसके बाद ताल के किनार पर मुझे पकड़े रहा held करे रहा and और मैं head me kick with my legs और मैं अपनी पैर मारता रहा for weeks हपतो I did just that मैंने हपतो यही किया ऐसी प्रेक्टेस की at first my legs refuse to work पहले तो मेरे कामों ने मेरे पैरों ने काम ही करना मना कर दिया यानि कहने का मतला पैर ही नहीं चल रहे थे at first my legs refuse to work but they gradually relaxed लेकिन धीरे धीरे उन पैरों ने relax किया थोड़ा बहुत उनमें तनावहीन होने लगे भी and finally I could command them और अन्त में ऐसा समय आया कि मैं उनको command कर सकता था यानि हाथ पे रच्छे चला सकता था दस इस प्रकार piece by piece इस प्रकार piece by piece टुक्डे टुक्डे करके he built a swimmer उस सिखाने वाले ने एक swimmer बनाया एक तैराक बनाया यानि author अपनी बात कर रहा है कि दीरे दीरो उस बैक्तीरे मुझे सिखाया he built a swimmer and when he had perfected each piece और जब उसने हर एक piece को perfect कर दिया सिखाने अब यहाँ author यह कह रहा है कि उसने step by step सिखाया और एक-एक step को एक-एक piece को जब उसने पूरा perfect कर दिया तो he put them together into an integrated hole integrated hole माने एक पूर्ण मात्रा में फिर उसने सब टुकड़ों को एकटा together कर दिया यानि सब को मिला दिया यानि पूरी तरह सिखा दिया in April he said और जब April का महिन आया तो उसने कहा now you can swim अब तुम तैर सकते हो dive off dive करो and swim the length of the pool crawl stroke और crawl stroke में रेंग ते हुए कि अब जाओ और रेंग ते हुए जाके इस पार से उस पार जाओ गोता लगाओ और ताल की पूरी लंबाई तैर कर पार करो धीर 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 जाओ crawl stroke crawl करके धीर धीर रेंग रेंग के जाओ आगे देखें I did I did मैंने ऐसा किया the instructor बात finished अब instructor कर तो काम पूरा हो गया था but I was not finished लेकिन मेरा काम अभी पूरा नहीं हुए था I still wondered मैं अभी भी सोचता था wonder विचार करता था if I would be terroristic अगर फिर मुझे भाय ने घेर लिया तो when I was alone in the pool कि अगर अगर मैं ये सोचता था कि अगर मैं अकेला हुगा पूल में और फिर मैं आतंकित हो गया उसी भाय से तो फिर क्या होगा तो फिर क्या होगा सौरो श्टिकन माने होता है भया क्रांथ होना तो I tried it मैंने फिर ऐसी कोशिस की यानि मैंने कोशिस की कि अब मैं अकेला तेर हूँ I swam the length up and down कि जो length थी पूल की उसकी up and down उस तरब जाना इस तरबाना ऐसे मैंने तेरा up and down पूरी length को तेरा tiny vestiges of the old terror would return up tiny माने छोटी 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 आउसेशों में जो पुराने भय का छोटी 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 आउसेशों में लोटा आता था but now लेकिन अब I could front अमें क्रोध कर सकता था and say to that terror और उस भय से कह सकता था दिखत कहता है कि अभी पुराने आतंग के आउसेश लोटा करते थी पर अम मैं क्रोधित होकर उस भय से कह सकता था trying to scare me मुझे डरानी की कोसेश करो या अच्छा या माने अच्छा तुम मुझे डरानी कोसेश करें वैल ठीक है and of I would go for and the length of the pool और ऐसा कहकर मैं I would go for and the length of the pool में एक बार फिर जाता था उस पूरे pool को cover करता था यानि कहने के मतला फिर उसको पार कर देता था तो अब यानि सुधार हुए author की भय मैं अब आगे देखे ज़रा this went on until July अब April से लेकर ये जुलाई तक चलता रहा but I was still not satisfied लेकिन author कह रहा मैं अभी भी संतोष नहीं था I was not sure मैं sure नहीं था निश्यत नहीं था that की all the terror had left की सारा भय चला गया so I went to lake so इसलिए मैं गया lake went forth in New Hampshire की New Hampshire में जो lake माने होता है जील जो bent forth जील है मैं वहा गया drive off a dock at Trix Island की Trix Island में मैंने एक dock से मैंने dive off किया drive off नहीं है dive off है और मैं dive कर गया and swam and swam और tear गया two meals across the two meals across the lake to swamp act islands अब author यहां कहता है कि मैं वहां गया यह चीज जुलाई तक चलती रही फिर मैं हम सारे के lake bent worth गया जो lake bent worth है मैं वहां गया और Trix Island में dog से कूदा और दो meals जील में तेर कर stem act island पहुचा कहां crawl करके तहरा braced stroke से तहरा चाती के वल side stroke and back stroke इन सब तरीके से तहरा वो only once के वल एक बार did the terror return के वल एक बार भाय लोटा when I was in the middle of the lake जब मैं जील के ठीक middle में था तब थोड़ा भाय लोटा I put my face under कि मैंने अपना चेहरा पानी के नीचे किया and saw nothing but bottomless water मुझे कुछ नहीं दिखाई दिया केवल bottomless यानि अथाय पानी दिखाई दिया the old sensation return वो पुरानी संसनी वो पुराना संबेदन सीलता sensation माने संबेदना वो पुरानी संबेदना in miniature return in miniature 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 माने लगू छोटी छोटे रूप में फिर से वो अनभो लोटा sensation लोटा I loved and said मैं हसा और मैंने कहा well mister terror अच्छा mister terror what do you think you can do to me तुम क्या सोचते हो तुम मेरे लिए क्या कर सकते हो author कह रहा है कि तुम क्या सोचते हो मेरे लिए तुम क्या कर सकते हो मेरा तुम क्या what do you think you can do to me तुम क्या सोचते हो क्या कर सकते हो मेरे लिए कि आतंक साहब आपके ख्याल में आप मेरा क्या बिगार सकते हो यह अथ हो इसका I fled मैं भाग गया and swam on और तेर कर आगी चला गया swam on एट तो भी I had residual diets residual माने होता है बचे खुचे अब तो भी कुछ बचा खुचा आउसे इस रूप में कुछ संधे था भी मुझे doubts से कुछ at my first opportunity कि जब मेरा पहला उसर आया तो I hurried west मैं पश्चिम गया went up to up to the Titan to Conrad Meadows went up to the Titan Titan गया वहां से Conrad Meadows गया और अप the Conrad Creek Trail Conrad Creek Trail से में गया Mead Glacier and came in high meadow by the side of the warm lake और गर्म जील के side माने बगल में मैंने high meadow उचे चारा गाया मैंने camp लगाया अपना the next morning अगली सोबह I stripped मैंने कपड़े उतारे dived into the lake जील में छलांग लगा गया and swam across to the other shore shore माने किनारे और पार करके दूसरे छोर में चला गया and back और बापस just as dog corporan used to do जैसे कि dog corporan किया करते थे वैसे ही मैंने किया यह कोई तेराख है उसकी बात कर रहे यह author I जैसे dog corporan किया करते थे वैसे ही मैंने किया I shouted with joy मैं आनन इसे चिलाया Gilbert peak returned the eco Gilbert peak ने एक चोटी है परवत है जिसका नाम Gilbert है तो उस Gilbert peak ने मेरी आवाज को बापस किया eco किया यानि गूंज उत्पन हुई वहां से I had conquered my fear of water मैं अपने पानी के भाय से conquer कर चुका था बिजय प्राप्त कर चुका था माने मैं उस भाय को जीच चुका था the experience had a deep meaning for me अब ये भाय से बिजय पाने का जो अनभाव था ये मेरे लिए एक गहरी meaning रखता था ये बहुत बड़ा अर्थ रखता था मेरे लिए as only those who have known as चुकि only those केवल वे लोग who have known is stark terror कि जो केवल पक्का भाय जानते हैं कि पक्का भाय क्या होता है and conquered it और वो उस भाय को जीच चुके हैं can appreciate वो ही मेरी इस अनभाव की परसंसा कर सकते हैं कि जिनोंने भाय को जाना है और भाय को जीत लिया है कि पक्का भाय क्या होता ह है कि सुद्ध भाय क्या होता है in death there is peace कि म्रत्यू में सांती है there is peace there is terror only in the fear of death केवल यदि आतंक है तो केवल म्रत्यू के भाय मैं है म्रत्यू में तो सांती है लेकिन आतंक केवल म्रत्यू के भाय मैं है as Roosevelt knew अब जैसे कि Roosevelt प्रेसिडेंट रूस्बेल जानते हैं वे नहीं चुकि प्रेसिडेंट रूजबेल्ट जानते थे जब उन्होंने ये कहा था All we have to fear कि वो सब जिससे हमें डरना है It's fear itself कि स्वेम भय है कि ये भय ही है कि जिस वस्तु से डरना है वो है डर ही है Because क्योंकि I had experienced both the sensation of dying कि author कह रहा है क्योंकि मैंने I had experienced both the sensation of dying कि मैं दोनों का मैंने अनभव किया both the sensation of dying कि मरने का अनभव and the terror that fear of it can produce and the terror और वो आतंग that the fear of it जो मृत्यू का भय उत्पन्य करता है वो आतंग इन दोनों यानि मृत्यू और मित्यू के भय इन दोनों का मैंने अनभव किया था अनभव कर लिया at last I felt released author कहता है अन्त में मैंने released महसूस किया मुक्त महसूस किया भय से मुक्त महसूस किया free to walk the trails और मैं मुक्त था उन trails उन पगडणियों में walk करने के लिए चलने के लिए and climb the peaks चोटी पर चढ़ने के लिए to brush aside fear और भय को एक तरब छोड़ कर भय को एक तरब छोड़ देने के लिए brush aside माने होता है एक तरब हटा देना इस तरीके से यह जो chapter है वो यहीं पूरा होता है आसा यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा यदि अच्छा लगा है तो वीडियो को like और share जरू करें आगे अगले वीडियो मिलते हैं तब तक लिए नमस्कार जै हिंद्य जै भारत बंदे